हाय फ्रेंड्स, आज हम उस topic के बारे में अध्ययन करेंगे जो School Programme से जुड़े हुए हैं। ऐसे दस topic होते हैं, लेकिन ये रिपोर्ट राइटिंग में भी काम में लेते हैं। रिपोर्ट राइटिंग और paragraph राइटिंग दोनों में। आइए सबसे पहले देखते हैं रिपोर्ट राइटिंग क्या होती है। रिपोर्ट राइटिंग सात मार्क्स की आती है कक्षा ग्यारह और बारह में। रिपोर्ट क्या होती है? रिपोर्ट किसी के द्वारा देखी, सुनी अथवा किए गए कार्य का ब्यौरा या विवरण पाठकों को प्रस्तुत करना होता है, यही रिपोर्ट राइटिंग होती है। अब रिपोर्ट के अलावा ये जो topic होते हैं ये class six to twelfth paragraph writing में काम में आते हैं। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से topic हैं। ये सारे topic School Programme से जुड़े हुए हैं। जैसे पहला है morning prayer session, prize distribution function, teachers day, world literacy day, cultural fiesta for school students, annual day celebration, farewell function, S U P W camp, republic day celebration और इंडिपेंडेंस डे फंक्शन। ये कोई सा भी स्कूल का प्रोग्राम आए, अपने यहाँ पर ये अपना जो ये paragraph है, जो ये रिपोर्ट है, ये आसानी से हम वहाँ लिख सकते हैं। ये एक ही उन सब School Programme का काम करेगा। आइए देखते हैं रिपोर्ट का क्वेश्चन कैसे आता है। You are the president of the of the student union of your school. Write a report on prize distribution function celebrated in your school in hundred words. अब यहाँ पर आप ये देखिए कि ये एक आपको स्टूडेंट यूनियन का प्रेसिडेंट माना गया है और आप एक रिपोर्ट तैयार कीजिए प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन पर। आइए देखते हैं। सबसे पहले ऊपर आप कैपिटल लेटर में ये जो topic आया है, जैसे इसमें प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन आया है, तो हम यहाँ पर हेडिंग प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन डाल देंगे। आगे देखिए, आपको ये जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है by the president school union, क्योंकि आपको यहाँ पे क्वेश्चन में आपको प्रेसिडेंट माना गया स्टूडेंट यूनियन का, यह चीज़ हमने यहाँ पर लिख दी। अब आगे बढ़िए, सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे स्थान, तो हमने यहाँ स्थान कोटा लिख दिया। और ये जो डेट है, यहाँ पर आप डेट डालते टाइम ये ध्यान रखिए कि आपका जो प्रोग्राम है, क्योंकि हम दस का एक कॉमन बना रहे हैं, तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि जैसे अपने मान लीजिए रिपब्लिक डे छब्बीस जनवरी को आता है, तो फिर हमें वहाँ पर रिपोर्ट सत्ताईस जनवरी को हम बनाएंगे।
तो ये ध्यान रखें, ये इंडिपेंडेंस डे हमने पंद्रह अगस्त को आता है तो आप फिर यहाँ सोलह अगस्त लिखें, यानी कि थोड़ा इसमें हम अक्ल लगाएं नकल में भी तो अपना काम आसानी से हो सकता है। तो यहाँ पर ये डेट का ज़रूर ध्यान रखें। और ये जैसे अभी प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन हम बना रहे हैं तो ये तो सारे स्कूल सेशन कंप्लीट होने के बाद में होता है, तो हमने यहाँ पर मई डाल दी, पंद्रह मई यहाँ पर हमने डाल दी। अब आइए यहाँ पे जो है, यहाँ नेम ऑफ the topic लिखें, यानी जो भी आपके इनमें से आया है आप वो topic यहाँ पर लिख दें। उसके बाद में फिर आपको कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सारा वो का वही रहेगा। आइए पढ़ते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने बोल दिया prize distribution function was celebrated in our school on Friday, और ये जो जगह है यहाँ पर आप वो मैंने जो कहा वो डेट यहाँ पर भी लिख दें। The chief guest was Shri Ram Kumar M L A. The principal received him warmly. The function was started with the prayer Saraswati Vandana. अगले paragraph में students presented cultural items like folk songs, folk dances, vocal and speeches. A play was also presented on social awareness. The chief guest gave away the prizes to the prize winners. फिर नेक्स्ट paragraph में everybody clapped again and again. All the students were rejoicing. Many photographs were taken. Next paragraph. In the end of the function, our principal thanked all. The function ended with the national anthem. इस प्रकार हमारे ये हमने पूरा का पूरा दस जो हमारे लगभग topic हैं उनका एक paragraph या यूँ कहें रिपोर्ट हमने तैयार कर ली। अब आप इस जगह पर इनमें से कोई सा भी जो दस आए, बारह आए, बीस आए, कोई सा भी आए, आप यहाँ पर एक बार उसको परख कर देख लीजिए। और जो मॉर्निंग प्रेयर सेशन है, वर्ल्ड लिटरेसी डे है, एनुअल डे सेलिब्रेशन है, फेयरवेल फंक्शन है या कोई सा भी प्रोग्राम है, आप इस जगह लगा दीजिए और आपको ये पूरा लगभग दस पंद्रह जो topic हैं उनका आसानी से याद हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसको आप अपनी कॉपी में ज़रूर नोट कर लें और फिर भी अगर एक दो चीज़ें इधर उधर आती है तो आप उससे संबंधित बात को ज़रूर लिख दें। बाकी ज़्यादातर कॉमन लाइंस मैंने इसमें लिखने की कोशिश की है। आशा है दोस्तों आपको ये लेसन्स पसंद आ रहे होंगे। आप इनको ज़रूर कॉपी में लिख लें, नोट कर लें। एक बार में समझ में नहीं आए तो आप इस प्रोग्राम को, इस लेसन को दो बार, तीन बार देखें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आप रोज़ाना आपके नोटिफिकेशन नहीं आ पाएगा और आपको पता नहीं लगेगा कौन सा आज लेसन आया है। इसलिए आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को, घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ठीक है, अगर फिर भी कोई शिकवा शिकायत हो, कोई सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you.